मोटोरोला कंपनी ने अपना एक और नया smartphone Moto G64 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ पोको का popular smartphone Poco X6 Neo 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में वन थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। एक तरफ फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ से कम की प्राइस में moto G64 5G पहला ऐसा स्मार्टफोन जिसमें आप लोगों को मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवन जीरो टू फाइव का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ poco x6 neo 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्स जीरो एट जीरो का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को moto G64 5G में बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। वहीं इन दोनों स्मार्टफोन का अगर अंततः स्कोर की बात करी जाए तो एक तरफ poco x6 Neo 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है four lakhs forty five thousand निकल के आता है। वही दूसरी तरफ moto G64 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लैक्स नाइन्टी सेवन थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ poco x6 Neo 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ moto G64 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड निकल के आता है। जो कि एक बात तो क्लियर होगी, कम प्राइस होने के बावजूद भी आप लोगों को Moto G64 5G में बेटर गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिल जाए। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए, जिस तरह गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में बेटर हो जाता है मोटो का G64 5G, उसी तरह डिस्प्ले की क्वालिटी के मामले में बेटर हो जाता है पोको का X6 Neo 5G। Six point six seven inch की full H D plus punch hole वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास वी फाइव की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्टेज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Moto G64 5G में 6.5 इंच की फुल एच डी प्लस पंच होल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्टेज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो कैमरे के मामले में तो दोनों स्मार्टफोन के पास एडवांटेज देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ poco x6 Neo 5G में ज्यादा मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, पर कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। वही दूसरी तरफ Moto G64 5G में कम मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता, पर कैमरे में क्वाड पिक्सल टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है और कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर एफ वन पॉइंट एट aperture देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Poco X6 Neo 5G के भी बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 108 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, जिसका अपर्चर f1.75 aperture देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। इन दोनों स्मार्टफोन का अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो सेल्फी के मामले में तो दोनों स्मार्टफोन में कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि दोनों स्मार्टफोन में एक जैसा मेगापिक्सल वाला सेमी अपर्चर का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। एक तरफ Moto G64 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर f2.4 aperture देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Poco X6 Neo 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर f2.4 aperture देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर ऑडियो फीचर की बात करी जाए तो प्राइस में डिफरेंट होने के बावजूद दोनों स्मार्टफोन में आप लोगों को डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो बैटरी बैकअप के मामले में तो बेटर हो जाता है मोटो का G64 5G। 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 33 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Poco X6 Neo 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 33 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी स्मार्टफोन से गेमिंग काफी ज्यादा करते हो, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज से कम की प्राइस में एट जीबी रैम वाला नया ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे, खासकर OIS वाले कैमरा सेटअप के साथ, बिग बैटरी बैकअप के साथ, तो आप लोगों को Moto G64 5G की तरफ जाना चाहिए। पर अगर, पर अगर आप लोग प्रीमियम डिजाइन वाला नया स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हैं, बेस्ट क्वालिटी की डिस्प्ले के साथ, 108 मेगापिक्सल वाले कैमरा सेटअप के साथ, तो आप लोगों को पोको के X6 Neo 5G की तरफ जाना चाहिए।